Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 23 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये वर्कशीट 15 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet comparing decimals. In class test of 10 marks, Sania scored 8.5 marks and the Rohit scored 8.7 marks. Who scored higher? Sania के देखो कितने मार्क्स है, 8.5 एंड, uh, रोहित के 8.7 है। तो किसके मार्क्स ज़्यादा हैं हमें इसके बारे में देखना है। तो बेटा देखो क्या होगा, 8.5 एंड 8 पॉइंट हम लेते हैं 8 पॉइंट, एक सेकंड बच्चा देखो एक के मार्क्स कितने हैं 8.5 और एक के मार्क्स हैं 8.7। देखो अब इनमें से हम जो, जब हमें पता च-, लगाना होता है कि कौन सा नंबर डेसिमल्स में क्या है, कंपैरिजन करना होता है, तो हम डेसिमल्स से पहले इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ देखते हैं। अगर हम देखते हैं यहाँ पे दोनों के 8 मार्क्स है, मतलब कि जो, अ, नंबर है, होल नंबर है, वो दोनों में क्या है, इक्वल है। लेकिन यहाँ अगर डेसिमल के इस तरफ जाते हैं तो डेसिमल 5 आता है और यहाँ पे डेसिमल 7 आता है। तो इन दोनों में से बिग नंबर कौन सा है बेटा, 7 नंबर बिग है। तो कौन सा पूरा नंबर 8.7 नंबर क्या हो जाएगा, बिग हो जाएगा। तो देखिए as whole number part is the same both in the 8, दोनों में 8 क्या है, इक्वल है। Now we compare the 10th place. अब हम 10th प्लेस 5 और 7 को कंपेयर करेंगे तो 7 क्या है, बिग है, जन हम क्या लिख सकते हैं 8.7 क्या है, ग्रेटर देन है 8.5 से। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा गया है बेटा, compare and find the bigger number from the following. इन दोनों में से आपको क्या करना है, बिगर नंबर को देखना है। तो देखो बहुत आसान तरीका बताऊंगी बेटा, 0.99, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 0 हो गया है ना, ये दोनों नंबर के बीच में कंपैरिजन करना है। तो देखो इसके लिए क्या किया जाता है, यहाँ पे डेसिमल दिया गया है, ये आपको डेसिमल है दोनों में, तो हम डेसिमल के पहले इस तरफ देखते हैं कि दोनों नंबर चेक करेंगे कि कौन सा नंबर बिगर है, उसके बाद हम इस तरफ देखते हैं। तो यहाँ पे देखो डेसिमल ये है, तो इस नंबर यहाँ पे क्या 1 दिया गया है, यहाँ पे 0 दिया गया है। तो इन दोनों में से बिगर नंबर कौन सा है बेटा, इन दोनों में से बिगर नंबर है 1। तो ये होल नंबर 1.02 क्या हो जाएगा यहाँ पर, अ, बिगर हो जाएगा। इसको देखो हम इसकी पोजीशन लगाते हैं, यहाँ पे 1 0 की पोजीशन क्या आएगी, 10th आएगी और, अ, 2 की पोजीशन 100 पे आएगी। यहाँ पे देखो 0 क्या आ जाएगा, होल नंबर क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा, 9 टेंथ की पोजीशन पे आएगा और यहाँ पे 9 100 की पोजीशन में आएगा। तो 1 क्या है, बिगर देन 0, देन हम क्या लिख देंगे, 1.0 is bigger than 0.99। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ पे देखिए क्या यहाँ पे दिया गया zero point so two point zero nine and two point zero nine three, इन दोनों में से हमें कंपैरिजन करना है। तो बेटा देखो फर्स्ट हम देखते हैं, हमने क्या देखा था, इस तरफ 0 से पहले इस डेसिमल से पहले इस तरफ देखना है, तो दोनों ही तरफ क्या है, 2 है, तो हम इसको भूल जाएंगे, हम इसको नहीं काउंट करेंगे। अब हम देखते हैं डेसिमल, ये हमारा डेसिमल है, डेसिमल की इस तरफ चलते हैं हम। देखो पहले क्या है, यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 0 है, तो हमने इसको भी नहीं काउंट करते। यहाँ पे 9 है सेकंड नंबर पे, यहाँ पे भी 9 है, हम इसे भी काउंट नहीं करते। अब यहाँ पे कोई नंबर नहीं दिया, अगर डेसिमल के आगे कोई नंबर ना दिया तो हम इसे 0 काउंट कर सकते हैं। तो हमने इसको क्या लगा लिया, 0, और ये क्या है, 3, तो 0 और 3 में से बिग कौन है बेटा, तो ज़ीरो और थ्री में से थ्री क्या है, बिग नंबर है, तो ये वाला नंबर क्या हो जाएगा आपका, बिगर देन हो जाएगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे देखो इसी तरह से वैल्यू लगा के हम समझ सकते हैं। जीरो टेंथ नाइन्थ क्या हो जाएगा, हंड्रेड पे हो जाएगा, यहाँ पे जीरो टेंथ नाइन हंड्रेड और थ्री क्या हो जाएगा, थाउजेंड्स की उसमें आ जाएगा। तो इसमें दोनों में से बिगर कौन है, two point zero nine three क्या हो जाएगा, बिगर हो जाएगा। अभी क्वेश्चंस करेंगे ना बेटा और इजी से अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम करते हैं next question, ascending and descending order. तो अब हम करते हैं असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर। देखिए फर्स्ट है असेंडिंग ऑर्डर। बेटा असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, जिसके अंदर स्मॉल जो नंबर है वो सबसे पहले लगाया जाता है और सबसे लास्ट में क्या आता है, बिग नंबर आता है। ये क्या होता है, असेंडिंग ऑर्डर। देखिए सबसे स्मॉल नंबर सबसे पहले आता है और सबसे बिग नंबर सबसे लास्ट में आता है, उसे हम असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। और जबकि डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, उसमें क्या आता है, उसमें बिग नंबर सबसे पहले आता है और लास्ट में क्या आता है, स्मॉल नंबर आता है। ये होता है डिसेंडिंग ऑर्डर। फर्स्ट हम करते हैं असेंडिंग ऑर्डर। देखिए असेंडिंग ऑर्डर में क्या कहा जाता है, देखिए ये नंबर दिया गया है, यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं, इनमें हमें असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। तो इनमें से देखिए सबसे फर्स्ट ये क्या है बेटा, सबसे स्मॉल है तो सबसे पहले आ जाएगा। अब देखो इसको पहचानने का तरीका या आइडेंटिफाई करने का तरीका वही है, आप डेसिमल पहले तो डेसिमल की इस तरफ से देखिए कि ये यहाँ पे डेसिमल है, आप इस तरफ देखिए कि कौन सा नंबर बिग है उसको ले लेंगे, उसके बाद आप इस तरफ से देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे सब जगह डेसिमल के इस तरफ टू नंबर है तो हम इसको काउंट ही नहीं करेंगे। अब हम देखते हैं सबसे पहले जीरो आया, फिर जीरो जीरो फाइव आया, फिर पॉइंट जीरो थ्री आया, फिर वन थ्री आया, थ्री आया, थ्री फाइव आया और नाइन आया। बहुत आसान है बेटा, थोड़ी सी आपको एनसीईआरटी के साथ इसकी प्रैक्टिस करनी होगी। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ईजिली सॉल्व हो जाएंगे। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, आपको क्या लगाना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है बेटा, आपको सबसे बिग नंबर यहाँ पर लगाना है और ऐसे करते हुए उसे स्मॉल नंबर तक लेके जाना है। तो सबसे अब देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है बेटा, one four point one seven, four point one, four point zero one, four point zero seven one and four point seven. तो सबसे बिग देखो क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट सेवन। कि देखो उसके बाद यहाँ पे भी वन दिया है, यहाँ वन दिया है, यहाँ पे भी वन दिया है, यहाँ जीरो दिया है, तो फोर पॉइंट सेवन क्या हो जाएगा, सबसे बिग नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या हो जाएगा बेटा, ये सबसे बिग हो गया। सेकंड देखो फोर पॉइंट वन हमें दिख रहा है, तो फोर पॉइंट ये देखो one seven, four point one zero हो गया, फोर पॉइंट जीरो वन हो गया, फोर पॉइंट जीरो सेवन हो गया। तो उसके बाद क्या आ जाएगा, फोर पॉइंट वन सेवन और फोर पॉइंट वन जीरो सेवन। अब देखो अब दो नंबर हमारे जीरो के हैं, four point one, four point zero one seven and four point zero seven one, four point zero seven one and four point zero one seven. तो देखो इन नंबर में से बिग नंबर कौन सा है, देखो ये तीनों नंबर, ये दोनों नंबर यहाँ पे सेम है, यहाँ पे वन आया, यहाँ पे सेवन आया, तो बिग कौन सा आ जाएगा, सेवन वन वाला, और लास्ट में हम लिख देंगे वन सेवन का। थोड़ी सी प्रैक्टिस के साथ बहुत ईजिली बेटा आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अब हम करते हैं इसकी एक्सरसाइज। आइए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, compare the decimal and circle the bigger one. हमें बिगर वन को क्या करना है, सर्कल करना है। तो आइए करते हैं क्वेश्चन सोल्व फर्स्ट। देखिए यहाँ पे क्या है, जीरो पॉइंट फाइव है और यहाँ पे क्या है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो इन दोनों में से देखो यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे फाइव है, बिगर कौन सा हो जाएगा, ये वाला बिगर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए जीरो पॉइंट जीरो सेवन है और जीरो पॉइंट जीरो टू है, तो देखो यहाँ पे भी जीरो है, यहाँ पे भी इक्वल हो गया। अब यहाँ पे सेवन है, हम एक अब सेकंड नंबर पे जाते हैं, यहाँ पे टू है, तो बिगर कौन सा हो जाएगा, जीरो सेवन, तो ये नंबर यहाँ पर बिगर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए one point two three and one point two, तो देखो ये क्या है, वन इक्वल हो जाएगा, है ना, ये टू भी क्या हो जाएगा इक्वल, यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे हम जीरो पुट कर सकते हैं, तो कौन सा बिगर हो जाएगा, थ्री बिगर हो जाएगा, तो हम लिख देंगे one point two three bigger हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए एक थ्री है और एक क्या है आपके सामने, क्या है जीरो पॉइंट एट, है ना, तो पॉइंट एट दिया गया, एक आपको होल नंबर दिया गया, तो इनमें भी कौन सा हो जाएगा, थ्री क्या हो जाएगा, बिगर हो जाएगा, ठीक है। हमने बिगर नंबर को सर्कल करना था, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। हमें क्या लगाना है, मार्क लगाना है बेटा, सिंबल्स लगाने हैं कि कौन सा नंबर बिगर है, तो आइए करते हैं। देखो जीरो पॉइंट सेवन और वन सेवन, इनमें से बिगर कौन सा है बेटा, यहाँ पे पॉइंट के बाद देखिए, दशमलव के बाद देखिए, डेसिमल के बाद देखिए सेवन है, यहाँ पे वन है, तो बिगर कौन सा हो जाएगा हमारा, ये वाला नंबर, ठीक है। सेकंड देखिए डेसिमल टू जीरो है यहाँ पे और यहाँ पे डेसिमल टू है, तो टू के बाद कोई नंबर नहीं है तो हम जीरो लगा सकते हैं, तो ये दोनों नंबर क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए डेसिमल नाइन है और डेसिमल के बाद क्या है, वन नाइन है, तो बिग कौन सा हो जाएगा भाई, डेसिमल नाइन हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिग हो जाएगा। अब देखिए डेसिमल जीरो फाइव है और यहाँ पे डेसिमल फाइव है, है ना, डेसिमल से पहले जीरो इसलिए मैं लिख नहीं रही, यहाँ पे डेसिमल के बाद क्या है, जीरो है, यहाँ पे डेसिमल के बाद में क्या है, फाइव, तो बिगर कौन सा हो जाएगा हमारा, फाइव वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए डेसिमल सिक्स एट और यहाँ पे क्या दिया, डेसिमल एट सिक्स, तो डेसिमल के बाद वाला नंबर देखते हैं, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे एट है, तो बिगर कौन सा हो जाएगा बेटा, एट वाला। तो ये तो इस तरह से हमारा सेकंड क्वेश्चन भी इसमें हो जाएगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान से करेंगे बेटा, इसको समझ के करना है आपको। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, हाँ ये देखते हैं, write the following decimal in ascending and descending order. हमें असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, तो आइए करते हैं बेटा। फर्स्ट हम करते हैं यहाँ से, एक सेकेंड, ये हम करते हैं यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। असेंडिंग ऑर्डर मतलब कि सबसे स्मॉल नंबर, तो देखिए यहाँ पे सबसे स्मॉल नंबर क्या है, देखो यहाँ पे बेटा देखो वन पॉइंट जीरो नाइन क्या हो जाएगा, सबसे स्मॉल हो जाएगा। उसके बाद देखो, अब देखो बाकी यहाँ पे टू टू दिखाई दे रहा है, टू थ्री ना, तो सबसे स्मॉल, उसके बाद उसके बाद बिग कौन सा हो जाएगा, वन पॉइंट नाइन, उसके बाद बिग हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट टू का नंबर दिखाई दे रहा है, टू पॉइंट जीरो थ्री हमारा बिग नंबर हो जाएगा। टू पॉइंट, ध्यान से करो बेटा, देखो टू पॉइंट जीरो फाइव हमारा उससे बिग नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो three point five as it is जैसे क्वेश्चन दिया गया है बेटा, ये क्वेश्चन सीधा वैसे ही हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का वन पार्ट। अब हम यहाँ पे बी पार्ट यहीं कर लेते हैं। देखो बी पार्ट में क्या होगा, हमें क्या करना है, सबसे स्मॉल नंबर देखना है। इसके अंदर सबसे स्मॉल नंबर क्या है, जीरो पॉइंट जीरो नाइन, ये क्या हो जाएगा, सबसे स्मॉल नंबर हो जाएगा। देखो डेसिमल के बाद यहाँ पे क्या है, जीरो है, डेसिमल से पहले इन दोनों नंबर में जीरो है, लेकिन डेसिमल के बाद भी इन दोनों नंबर में एक नंबर में जीरो है, एक में नाइन है, तो इससे बड़ा नंबर क्या हो जाएगा, डेसिमल नाइन नाइन। आप जीरो इसके आगे लगा लीजिएगा, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइन नाइन। अब हम लेते हैं इन दोनों में बड़ा, अब तीनों में ही देखो डेसिमल के बाद यहाँ पे तीनों में ही वन नंबर दिया है, तो अब हम देखते हैं कि इनमें सबसे बिग नंबर कौन सा, इनमें से सबसे स्मॉल नंबर कौन सा है जो इससे बिग हो। तो अब देखिए अब यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, वन पॉइंट ज़ीरो नाइन, यहाँ पे क्या आ जाएगा? वन पॉइंट ज़ीरो नाइन, उसके बाद आ जाएगा वन पॉइंट नाइन थ्री क्योंकि नाइन थ्री है, और लास्ट में क्या आ जाएगा? वन पॉइंट नाइन नाइन। तो इस तरह से ये आंसर हमारा हो जाएगा। थोड़ा ध्यान से बेटा प्रैक्टिस से और थोड़ा ध्यान से आपको करना है। देखिए इस तरह से आपको सॉल्व करना है, लिख लीजिए और बेटा एनसीईआरटी के क्वेश्चंस के साथ ज़रूर इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है स्टूडेंट, अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखिए question number four, write the following decimal in descending order. अब हमें क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब कि हमें बिग नंबर सबसे पहले लेना है और स्मॉल नंबर हमें सबसे लास्ट में लाना है। तो आइए करते हैं क्वेश्चन फोर्थ का ए पार्ट। तो देखो इसमें सबसे बिग नंबर कौन सा है बेटा, सबसे बिग नंबर है थ्री फोर्टी। थ्री फोर्टी हमारा क्या हो जाएगा, सबसे बिग नंबर हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक सेकेंड, एक सेकेंड बेटा मार्क, उसके बाद देखिए थ्री फोर्टी, ठीक है। उसके बाद देखिए थ्री पॉइंट ज़ीरो फोर हमारा सेकंड नंबर हो जाएगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो फोर। हमें क्या करना है, घटते क्रम में ले जाना है बेटा, छोटे क्रम में लेके जाना है, सबसे बड़ा लिखते फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस तरह से हमें लिखना है। उसके बाद देखिए क्या आ जाएगा, टू पॉइंट नाइन आ जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, two point nine, two point nine के बाद क्या आ जाएगा, two point eight nine, two point eight nine के बाद क्या आ जाएगा बेटा, लास्ट नंबर क्या बचा है, two point five four, two point five four, ठीक है। आपको एक ही लाइन में लगाना है बेटा, इसको सीधी लाइन में लगाइएगा, ठीक है। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइए यहीं पे हम इसका नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तो इसके अंदर से सबसे बड़ा नंबर देखिए क्या होगा, एट पॉइंट सेवन नाइन। हमें क्या लगाना है, सबसे बिग नंबर लगाना है ना बेटा पहले, तो seven eight point seven nine nine सबसे बिग नंबर हो जाएगा। उसके बाद एट पॉइंट एट के दो ही नंबर है, देखो सिक्स फोर आ जाएगा। अब एट पॉइंट सिक्स फोर के बाद में देखो क्या आएगा, तीनों नंबर में हमें यहाँ पे सिक्स दिखाई दे रहा है, जो तीनों नंबर बच गए हैं। तो हम सबसे बड़ा नंबर देखते हैं इनमें कौन सा है, सिक्स पॉइंट नाइन इनमें से सबसे बड़ा है। उसके बाद आ जाएगा सिक्स पॉइंट एट और लास्ट हमारा सबसे छोटा नंबर क्या हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव ज़ीरो। देखो ये नंबर है बेटा, ये सेवन नहीं है बेटा, इसको आप मैं मार्क भी अलग कलर से कर देती हूँ, एक सेकेंड ना, यहाँ पे देखो बच्चे कंफ्यूज ना हो ना इसलिए ये मार्क लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे भी ये मार्क है, ठीक है। तो तो ठीक है स्टूडेंट, आज अपनी वर्कशीट कंप्लीट कीजिए, एनसीईआरटी के साथ ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा, बहुत ईजी है और बहुत आसान है इनमें नंबर लेना आप लोगों को। तो अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.